What's up everybody, assalamu alaikum, hope you're doing okay. And if you can use this tool really, really well, creative fields can make a lot of money in the creative fields. After that, many people have a lot of complaints. Ramij, you were talking about money, you had to put money here, you had to put money here, because mid-journey, now we need to make our subscription charges. Now, look, they changed their policy, they didn't want to do it. We couldn't do anything, you didn't want to do it. You said, what do you want to do? Because if I had a mid-journey or a mid-journey, I gave all the Pakistanis to mid-journey free subscription. जिन्दगी भर के लिए दे देता, मगर unfortunately, मेरे खान्दान में कोई इतना talented नहीं है, कि mid-journey जैसी चीज़ बना ले. मगर घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि मैं आपको आज दो ऐसे free mid-journey के alternatives बताऊंगा, जिसके अंदर आप अपना थोड़ा बहुत हाथ साफ कर सकते हैं. If you want to play around with AI, you can use these two free platforms and have some fun. उसके बाद अगर आपको यह समझ नहीं आते, तो मैं आपको एक जुगार तरीका बताऊंगा, जिसके अंदर वो कहते हैं न, थोड़ा भाई मुनासिब कर लो. सस्ते के अंदर आप mid journey इस्तमाल भी कर लेंगे और जादा पैसे भी आपको नहीं डुबाने पड़ेंगे. और तीसरी चीज़, जो सबसे important है, वो यह है कि mid journey type के tools को अगर आप इस्तमाल करना सीख लेते हैं, तो इससे generate हुआवा आर्ट आपको कहां बेचना है, अचा आज की वीडियो के अंदर मैं एक ही prompt यूज़ करूँगा, तीनों platforms को मैं same prompt दूँगा, ताकि आप results में difference देख सकें कि कौन सा platform किस तरीके की चीज़ करता है, प्लैटफॉर्म है भाईया, an Asian woman on a busy street in Tokyo, posing for the camera, summer dress, mid day. सबसे पहले हम Playground AI को चेक कर लेते हैं, इसका कुछ interface में आपको समझा देता हूँ, left hand पे आपको ये prompt का box नजर आ रहा होगा, इसमें मेरी prompt अलेडी लिखी हुई है, उसके उपर आपको यहां पर कुछ art styles नजर आ रहे होंगे, Playground AI की एक अच्छी चीज़ ये है, कि भाईया, ये art styles आपको पहले से बना के दे देता है, ताकि अगर आपको art styles समझ नहीं आ रहे हों, तो आप preset, default कुछ settings हैं, उनके साथ खेल सकें, तो इसको मैंने ये prompt दिया, result के अंदर भाईया, इसने मुझे कुछ इस तरीके की चीज़े बना के दी है, and if you look at these, honestly speaking, ये थोड़ी सी डराउनी है, इस platform का मसला ये है, बाईया, शकलों के अंदर ये बिल्कुल अच्छा नहीं है, और इसका जो engine है, वो human faces को सही तरीके से create नहीं कर सकता, तो visually कोई चीज़ बन तो गई है, मगर इन artworks के अंदर जो model है, जो हमारी Asian woman है, उसको अगर आप देखें, तो ऐसा लग रहा है, कि वो plastic की बनीवीती, किसी आग में उस पुतले को रख दिया, और वो उसकी शकल पिगल गई है, plastic पिगल गई है, इसके ओपर आप क्लिक करेंगे, तो we will be redirected to a discord server, अब इसको भी मैंने इसी तरीके से prompt दिया है, slash मार के मैं imagine करूँगा, और imagine के box के अंदर मैं अपनी prompt पेस्ट कर दूँगा, then I will hit enter, चलो भाईया, इनोंने मुझे कुछ इस तरीके चीज़े बना के दी है, obviously this is much much better than that stupid playground AI की पिगली वी तस्वीर है, बट अगर आप इसको देखें, तो ये भी थोड़ी सी generated लग रही है, fake लग रही है, artificial computer generated लग रही है, और अगर आप facial details के ओपर थोड़ा सा focus करें, तो यहां भी शकले थोड़ी सी पिगली हुई नजर आ रही है, it's not exactly perfect, इनको देखें ये नहीं लग रहा कि ये real लोग हैं, real ओरते हैं, ये अगर आप देखें, तो इनकी शकल थोड़ी सी off है, एक आँख बढ़ी है, एक आँख छोटी है, मुँ आफ है, हाथ आफ होए में, दूर से तो अच्छा लग रहा है, but as soon as you zoom in, it looks very very off, अब हम आते हैं भाईया, mid journey के ओपर, यही प्राउंट भाईया, मैंने mid journey को दिया, और mid journey ने जो मुझे images बना के दिया है, oh my god, मुझे मोहबबत हो गई है, look at this, look at how beautiful this render is, अगर आप यहां पर facial features को देखें, तो आपको लग रहा है कि यह एक actual औरत है, actual लड़की है, इसकी overall body composition बहुत real लग रही है, summer dress की details बहुत जबर दस दिशन, उसके अलावा अगर आप देखें, तो पीछे की जो details है, पीछे के जो लोग है, they look very very real, यह actually लग रहा है कि यह photograph है, I'll show you a few more, look at how real this visualization looks, third option भी अगर आप देखें, तो इंतहाई जबरदस्त है, background details बहुत अच्छी लग रही है, this actually looks like a very high detail fashion shoot, तो इनको देखें लग रहा है कि यह real है, इनको आप इस्तमाल कर सकते हैं, तो अब आपके सामने यहाँ पे तीनों अलग-अलग rendition नज़र आ रहे होंगे, and you can tell कि graph के उपर free से लेके paid के बीच में quality का difference क्या है, तो भाई अगर आप professionally कुछ काम करना चाहते हैं, तो I would highly recommend के आप mid journey ही इस्तमाल करें, क्योंकि उसके अलाव़ जो free options हैं, वो आपको उतनी अच्छी, उतनी detailed चीज़े नहीं देंगे, मगर अगर अगर आपको mid journey ही इस्तमाल करना है, आप थोड़े से कंगाल हैं, पैसे नहीं हैं, एक Discord ID बना, पांच ओ बंदे जो हैं, वो ID, पासवर्ट शेर कर लो, और दिन सेट कर लो, कि मंडे आप इस्तमाल करेंगे, Tuesday मैं इस्तमाल करूँगा, Wednesday मैं इस्तमाल करूँगा, और दो डॉलर तक्रीबन 580-600 रुपे बनते हैं, भाई ये हो गई चीज़, फ्री के options की और Mid Journey को फोकट में, मुनासिब कर लो भाई वाले तरीके से कैसे इस्तमाल करने, अब हम बात करते हैं, पैसिव इंकम की, एक website इसका नाम है Adobe Stock, और Adobe Stock के ओपर भाईया, आप बहुत सारी चीज़े सेल कर सकते हैं, artworks सेल कर सकते हैं, images सेल कर सकते हैं, video footage सेल कर सकते हैं, all you have to do is make an account, account बनाने के बाद, आप अपनी submissions करेंगे, and obviously ये लोग देखेंगे, कि submissions के अंदर कोई भंद तो नहीं है, कोई मस्ते नहीं है, कुछ rules हैं जो फॉलो करने है, copyrighted stuff आप नहीं बना सकते, अगर कोई real person की जो है, वो शबहात आ रही है, आपके artwork में, लेजसे आपने Elon Musk की तस्वीर बना दी, तो आप सेल नहीं कर सकते, बर उसके लावा, it's actually pretty open-ended, देर से दो हफता लगता है, आपकी submissions को इस website के उपर accept होने में, और ये shutter stock type की एक website है, जिसमें बहुत सारे artworks हैं, people come, they pay a certain fee, और वो अपनी मर्जी की चीज़े ढूंदते हैं, और जब उनको मिल जाती है, तो उसके पैसे दे देते हैं, हर सेल के ओपर आपको 33% royalty मिलती है, और अगर आपके artworks यहाँ पर चल जाते हैं, और आप अपने artworks बेच सकते हैं, और वेटे वेटे बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं, इतना असान नहीं है, मगर भाया एक opportunity है, यहाँ पर बहुत सारे लोग अभी तो एक डॉलर भी नहीं कमा रहें, इस field के अंदर जितनी opportunities create हो रही हैं, उनको उर्दू जबान में, हिंदी जबान में, लोकलाइज जबान के अंदर आप तक पहुचाओं, तो भाया comment के अंदर बता दें, subscribe के बटन ठोक दें, like के बटन ठोक दें, आगली एपिसोद तक के लिए इजादत दीजे, this is me, Ramesh Safa, signing out, take care, Allah Hafiz.